नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने चैनल JIT INDIA में। दोस्तों एक बार फिर हम हाजिर हैं moulding interview questionnaire series लेकर। दोस्तों इस पार्ट 9 में हम बात करने वाले हैं कि compression moulding कैसे काम करता है और compression mould होता क्या है और compression mould जो होते हैं वो कैसे काम करते हैं। यह एक हमारे मित्र ने हमारे चैनल पे नीचे सवाल पूछा था कि compression mould और ट्रांसफर mould क्या होता है, तो आज हम इनके ही टॉपिक पर compression moulding के ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों ज़्यादा देर नहीं करते हुए आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों से आग्रह करना चाहूँगा कि कृपया करके बेल आइकन का बटन दबा दें और रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा दें ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी टेक्निकल और इंफॉर्मेशनल वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों देखते हैं compression mould के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे compression mould के इमेज दिए हुए हैं। अब हम जानते हैं कि compression mould होता क्या है पॉइंट बाय पॉइंट। दोस्तों compression mould जो होता है एक ही बहुत ही आसान तरीका है आपका moulding करने का, जिसमें जो होता है जनरली क्या किया जाता है, गर्म मटेरियल को जो होता है, प्रीहीटेड मटेरियल को जो होता है एक गर्म कैविटी में रखकर प्रेस किया जाता है, कंप्रेस किया जाता है। जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है कंप्रेस किया जाता है, जो कि ऊपर से फोर्स लगाया जाता है और प्रोडक्ट को शेप दिया जाता है moulding करने के लिए। तो दोस्तों ये तो हो गया compression mould. अब ये mould का जो क्या होता है, पार्ट्स कैसे होते हैं, नोमेनक्लेचर क्या होता है, आइए हम देखते हैं इस इमेज के माध्यम से। दोस्तों इसमें क्या होता है, दो हाफ होते हैं, upper half and lower half. जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये अपर हाफ है और ये है आपका लोअर हाफ या फिक्स्ड हाफ रहता है, ये मूवेबल रहता है और ये फिक्स्ड रहता है। दोस्तों अपर हाफ जो होता है वो पंच के रूप में या कोर के रूप में कह लीजिए काम करता है, जबकि लोअर भाग जो होता है, निचला हिस्सा जो होता है आपका mould का, वो होता है कैविटी का काम करता है, जो कि प्रीहीटेड होता है। दोस्तों इसमें एक नॉकआउट रॉड लगा होता है या इजेक्टर पिन कह लीजिए, जो कि पीस को, प्रोडक्ट को mould होने के बाद इजेक्शन करने में काम आता है। दोस्तों हॉट मटेरियल जो कि कैविटी में रखा जाता है उसको हम चार्ज कह सकते हैं, पैलेट कह सकते हैं या टेम्पलेट या मटेरियल कह लीजिए, इसको कहा जाता है। तो दोस्तों ये हो गया नोमेनक्लेचर। अब काम कैसे करता है आपका compression mould? तो compression mould जो है तीन स्टेज में काम करता है। पहले स्टेज में क्या होता है, जैसे गर्म कैविटी में आपका, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मटेरियल को रखा जाता है, ग्रेनुअल्स हो गया आपका, जो चार्ज हो गया, जैसे अभी हमने बात किया, तो उसमें आपका फिल किया जाता है।
दूसरे स्टेज में क्या होता है, इसको कंप्रेस किया जाता है, यानी कि प्रेशर से, फोर्स से दबाया जाता है इस मटेरियल को कोर के द्वारा, अपर हाफ के द्वारा, जैसे कि हमने पिछले स्लाइड में बात किया, अपर हाफ कोर के द्वारा इसको दबाया जाता है, कंप्रेस किया जाता है और Moulding का शेप दिया जाता है, यानी कि जो भी डिजायर्ड शेप होता है प्रोडक्ट का उसको शेप दिया जाता है आपके दूसरे स्टेज में। तीसरे स्टेज में आपका मोल्ड हाफ दोनों खुल जाते हैं। ये जो हाफ होता है मूवेबल होता है, ये फिक्स्ड होता है, अभी हमने पीछे देखा, उसके बाद खुल जाता है। उसका नॉकआउट बार जो होता है नीचे से आपका तीसरे स्टेज में पुश करके पार्ट को डिमोल्ड कर देता है या इजेक्ट कर देता है, और इस स्टेज को हम कहते हैं इजेक्शन। दोस्तों अब आइए हम एनिमेशन के माध्यम से और एक्चुअल हम फैक्ट्री में देख पा रहे होंगे, यहाँ पे फैक्ट्री का वीडियो है, यहाँ पे एनिमेशन है। सबसे पहले इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले पैलेट या चार्ज कह लीजिए यहाँ पे आएगा। चार्ज आने के बाद आपका कंप्रेस होगा, ऊपर से फोर्स आएगा, कंप्रेस हुआ तो ये पूरा शेप ले लिया। उसके बाद आपका इजेक्शन पिन से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इजेक्शन पिन से प्रोडक्ट इजेक्ट होके बाहर निकल जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कंप्रेस्ड होने के बाद मोल्ड ओपन हो रहा है और एक टब नुमा एक प्रोडक्ट बन रहा है, जो कि compression moulding का एक उदाहरण है। दोस्तों अब हम कुछ प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं जो कि compression mould के बारे मोल्ड से बनाए जाते हैं, जिसमें सबसे पहला है आपका कार टायर, रबर टायर जो होते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये बनाए जाते हैं compression mould से। दूसरा है रबर गैस्केट सील्स, जो आपका सिलेंडर या यहाँ पे हाइड्रोलिक सील्स लगते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये बनाए जाते हैं आपके compression moulding की मदद से। तीसरा है आपका हैंडल्स। हैंडल कौन सा होता है, जैसे कुकर का हैंडल हो गया या आपका प्रेस का हैंडल हो गया, जो कि बैकेलाइट से बनाया जाता है compression moulding की मदद से। आपका इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स, जैसे कि आपका प्लग हो गया, पावर प्लग हो गया, उसके जो सॉकेट्स होते हैं इत्यादि जो होते हैं आपके इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स compression moulding की मदद से बनाए जाते हैं। ऑटोमोटिव पार्ट्स, जैसा कि अभी इमेज में देख पा इमेज में देख पा रहे हैं, ऐसा भी और या कुछ अलग भी आपके पार्ट्स जो होते हैं ऑटोमोटिव पार्ट्स जो कि compression moulding से बनाए जाते हैं। और भी बहुत सारे मैट्रिक्स कंपोजिट पार्ट्स जो होते हैं बनाए जाते हैं, जो कि काफ़ी डिफिकल्ट होता है injection moulding से, तो हम उसको compression moulding से बनाते हैं। दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, और यदि अच्छा लगा तो लाइक का बटन दबा दीजिए, और यदि बुरा लगा और डिसलाइक करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, लेकिन नीचे कारण जरूर लिखिए कि आपको क्या अच्छा नहीं लगा, जिससे हम आगे आने वाली वीडियोस में सुधार कर सकें। दोस्तों यदि आप यहाँ तक आए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब का बटन दबाएं, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे प्रोत्साहन को बढ़ाता है और हमें और भी नए टॉपिक्स पर वीडियो बनाने में मदद करता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।